नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्र सरकार करेगी अड़तीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती। केंद्र सरकार जल्द ही अड़तीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती करने जा रही है। इसके साथ ही 540 एकलव्य मॉडल स्कूल भी स्थापित किए जाएंगे। केंद्रीय बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इन बातों का ऐलान भी किया था, लेकिन शनिवार को Jharkhand के देवघर में आयोजित विजय संकल्प रैली में यह बात गृह मंत्री अमित शाह ने फिर दोहराई। उन्होंने कहा है कि इस बार के केंद्रीय बजट में सात लाख तक की आय पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। जनजातीय समुदाय के विकास के लिए सरकार 740 एकलव्य मॉडल स्कूल स्थापित करेगी और अड़तीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती होगी। आपको बता दें कि एक फरवरी 2023 को भारत सरकार का बजट पेश करते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने शिक्षा क्षेत्र के लिए नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी समेत कई योजनाओं का ऐलान किया था। उनमें सबसे प्रमुख 740 एकलव्य मॉडल स्कूल बनाना और अड़तीस हज़ार आठ सौ शिक्षकों की भर्ती का ऐलान था। उन्होंने यह भी ऐलान किया था कि मेडिकल शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक सौ सत्तावन नई नर्सिंग कॉलेज की भी स्थापना की जाएगी। सात फरवरी को भिक्षाटन करेंगे अनुबंध पारा चिकित्सा कर्मी। Jharkhand अनुबंधित पारा चिकित्सा कर्मी के हड़ताल का उन्नीसवां दिन भी बेनतीजा रहा। वहीं बारह दिनों से आमरण अनशन पर बैठे इक्कीस में से बारह लोग अस्पताल में भर्ती हो चुके हैं। किसी भी विभागीय पदाधिकारी या सरकार की ओर से किसी प्रकार की वार्ता नहीं हुई, जिससे अनुबंध कर्मी में रोष है और सभी ने सरकार को आईना दिखाने के लिए सात फरवरी को भिक्षाटन करने का निर्णय लिया। बता दें, प्रदेश अध्यक्ष विनय कुमार सिंह की हालत अब भी गंभीर है। उनका इलाज रिम्स में चल रहा है। अन्य का सदर हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है, लेकिन अभी तक सरकार की ओर से कोई सुध नहीं ली गई है। अनशनकारियों ने कहा है कि आमरण अनशन लगातार चलता रहा है। आईएएस पूजा सिंघल ने अदालत में किया सरेंडर। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपित निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल ने शनिवार को ईडी कोर्ट में सरेंडर कर दिया है, जहां से अदालत ने उन्हें न्यायिक हिरासत में लेते हुए जेल भेज दिया। पूजा सिंघल को सुप्रीम कोर्ट से पुत्री के इलाज के लिए एक माह की अंतरिम जमानत मिली थी। शनिवार को उक्त अवधि पूरी हो रही थी। ऐसे में पूजा सिंघल ने कोर्ट में सरेंडर किया है। बता दें कि तीन जनवरी को सुप्रीम कोर्ट से पूजा सिंघल को अंतरिम राहत जमानत मिली थी। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें Ranchi से बाहर रहने की शर्त लगाई थी। शनिवार को दोपहर करीब तीन बजे पूजा सिंघल कोर्ट पहुंची। सारी प्रक्रिया पूरी होने के बाद उन्हें सुरक्षा के साथ जेल भेज दिया गया। बता दें, खूंटी में हुए मनरेगा घोटाला मामले की जांच ईडी कर रही है।
विजय संकल्प रैली में हेमंत सोरेन पर बरसे गृह मंत्री अमित शाह। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह शनिवार को बाबा बैद्यनाथ की नगरी देवघर में अपने दो दिवसीय दौरे पर शनिवार को यहां पहुंचे। अमित शाह ने यहां विजय संकल्प महारैली में Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर निशाना साधा। हालांकि अपने दो दिवसीय दौरे पर शुरुआत उन्होंने बाबा बैद्यनाथ के दर्शन और पूजा के साथ की। इसके बाद उन्होंने देश के पांचवें नैनो तरल यूरिया संयंत्र का शिलान्यास देवघर में किया। गृह मंत्री अमित शाह ने नैनो तरल यूरिया संयंत्र के शिलान्यास कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि देवघर की इस भूमि और बाबा के चरणों में मेरा सादर प्रणाम। यहाँ के कंकर कंकर में शंकर का वास है। जय जोहार। इसके बाद शाह ने कहा है कि विश्व में सबसे पहले तरल नैनो यूरिया बनाकर इफ्को ने एक बहुत बड़ा काम किया है। देवघर की इस पवित्र भूमि पर बना एक कारखाना पूरे संथाल परगना का विकास सुनिश्चित करेगा। आदिवासियों का महाकुंभ रविवार से शुरू। Jharkhand का एकलौता जिला जिसके पचासी किलोमीटर क्षेत्र में पतित पावनी मां गंगा की निर्मल अविरल धारा बहती है, वहीं साहेबगंज जिले के राजमहल अनुमंडल क्षेत्र में बहने वाली राजमहल उत्तरवाहिनी गंगा नदी में आदिवासियों का महाकुंभ माघी पूर्णिमा मेला राजमहल गंगा तट सैकड़ों वर्षों से लगते हुए आ रहा है। मेला हिंदी कैलेंडर के माघ महीने के पूर्णिमा में आयोजित होती है, जिसमें आदिवासी समूह के जत्था राजमहल उत्तरवाहिनी गंगा तट किनारे अपना अस्थायी मांझी स्थान बनाकर उसमें पूजा करते हैं। इधर साहेबगंज डीसी रामनिवास यादव ने राजकीय माघी पूर्णिमा मेला को सफल बनाने की अपील लोगों से की है। जिला प्रशासन ने नियंत्रण कक्ष और हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है। वित्त रहित स्कूल और कॉलेजों के प्राचार्यों ने जांच के आदेश का किया विरोध। वित्त रहित स्कूलों एवं कॉलेजों के प्राचार्यों ने शिक्षा सचिव के रवि कुमार के उस आदेश का विरोध किया है जिसमें सभी वित्त रहित स्कूलों एवं कॉलेजों की जांच करने को कहा गया है। प्राचार्यों ने जांच के आदेश को जैक अधिनियम और नियमावली के विरुद्ध बताते हुए कहा है कि वे जांच में सहयोग नहीं करेंगे। प्राचार्यों ने आदेश के विरोध में आंदोलन का भी निर्णय लिया है। बता दें, वित्त रहित शिक्षक संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर वित्त रहित इंटरमीडिएट कॉलेजों, उच्च विद्यालयों, संस्कृत विद्यालयों, मदरसा के प्राचार्यों की बैठक शनिवार को Ranchi में हुई, जिसमें सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि मोर्चा को जांच पर कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन शिक्षा सचिव द्वारा दिया गया जांच का आदेश Jharkhand अधिविद्य परिषद अधिनियम 2002 एवं संशोधित अधिनियम 2006 के प्रावधानों के अनुसार नहीं है। मोर्चा इसका विरोध करता है। आईईडी से सीआरपीएफ के एसआई को घायल करने वाला दो नक्सली गिरफ्तार। आईईडी ब्लास्ट कर सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने वाले दो नक्सली को चाईबासा पुलिस ने शनिवार को गिरफ्तार कर लिया है। इस संबंध में जानकारी देते हुए पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने बताया है कि 25 जनवरी को नक्सलियों के सर्च अभियान के दौरान सुरक्षा बलों को क्षति पहुंचाने के लिए मुफस्सिल थाना के सिंगीजारी गांव के पास नक्सलियों द्वारा आईईडी बम ब्लास्ट कर सीआरपीएफ एक बटालियन के सब इंस्पेक्टर इंसार अली को गंभीर रूप से जख्मी कर दिया गया था। पुलिस को सूचना मिली थी कि विस्फोट करने वाले मुख्य आरोपी अंजबेड़ा गांव में छिपे हुए हैं, जिनकी गिरफ्तारी के लिए चाईबासा पुलिस व सीआरपीएफ एक सौ चौहत्तर बटालियन डेल्टा कंपनी की संयुक्त टीम का गठन किया था। धनबाद में विपक्षियों पर बरसे हेमंत सोरेन। झामुमो के इक्यावनवें स्थापना दिवस पर शनिवार को झामुमो समर्थक की भीड़ शहर में उमड़ पड़ी, जो ढोल नगाड़ा बजाते हुए जुलूस के साथ सभा स्थल गोल्फ ग्राउंड पहुंची। पुलिस भी ट्रैफिक व्यवस्था बनाए रखने में सक्रिय दिखाई दी। यह पहला मौका है जब स्थापना दिवस समारोह दोपहर में हो रहा है और इसके बावजूद समर्थकों का उत्साह चरम पर है। बता दें, दोपहर में भी झामुमो भीड़ जुटने में सफल रहा। करीब अढ़ाई बजे गोल्फ ग्राउंड में सभा शुरू हुई। टुंडी के विधायक मथुरा प्रसाद महतो ने अध्यक्ष व संचालन मंडली की घोषणा की। सभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि 20 साल बाद पहली बार आदिवासी मूलवासी की सरकार बनी है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि संघर्ष और बलिदान झारखंडियों की किस्मत में ही लिखा हुआ है। बाबा भोलेनाथ के दरबार में अमित शाह ने 25 मिनट की पूजा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह शनिवार को अपने दो दिवसीय दौरे के लिए देवघर पहुंचे। गृह मंत्री करीब ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर विशेष विमान से देवघर एयरपोर्ट पहुंचे, जहां से वे सीधे बैद्यनाथ धाम पहुंचे और उन्होंने बाबा के दरबार में हाजिरी लगाई। देवघर एयरपोर्ट पर पार्टी नेताओं, सूबे के मंत्री और प्रशासनिक पदाधिकारियों ने उनका भव्य स्वागत किया। कुछ देर में वे एयरपोर्ट से बाबा मंदिर के लिए निकल गए। यहां से वे कड़ी सुरक्षा के बीच सड़क मार्ग से सीधे बैद्यनाथ मंदिर पहुंचे। उन्होंने बारह बजकर बीस मिनट पर बाबा मंदिर में वीआईपी गेट से प्रवेश किया। यहां पहुंचने पर उन्हें बाबा भोलेनाथ के दर्शन के लिए गर्भगृह में ले जाया गया। Jharkhand में 9 फरवरी तक आसमान मुख्यतः साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहने की संभावना है। Ranchi और इसके आसपास के इलाकों में सुबह में धुंध रहने के आसार हैं और बाद में आसमान मुख्यतः साफ रह सकता है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि इस दौरान बारिश की संभावना नहीं है। Jharkhand में फिलहाल बारिश के आसार नहीं है। 9 फरवरी तक आसमान मुख्यतः साफ रहने की संभावना है और मौसम शुष्क रह सकता है। धन्यवाद।